हेलो दोस्तों, welcome to cyber tech और मैं हूं आपका दोस्त aijaz shah. फ्रेंड्स, बात करेंगे bone की प्राइस पर और shiba inu पर। रिसेंटली मतलब पिछले 24 आवर्स में इन दोनों का पंप आपने देखा होगा। आल्दो के बहुत सारे दोस्त ऐसा समझ रहे थे और कह भी रहे थे कि ये जो अपडेट आई है शिबरियम के बारे में टीम की जानिब से, जो कि मतलब मेरा ख्याल है कि दो दिन पहले आई थी, उसको लेकर बहुत सारे दोस्त डिसअपॉइंटेड थे। वो समझ रहे थे कि प्राइस बहुत ज्यादा पंप मतलब होना चाहिए था, लेकिन हुआ नहीं। तो उसके बाद बहुत सारे दोस्तों ने ये समझा कि भाई अब वो मजा जो है वो shiba के अंदर या इसके पूरे प्रोजेक्ट के अंदर नहीं रहा, वरना इतनी बड़ी अपडेट आई है लेकिन पंप नहीं आया। तो आपने यहाँ पर देखा है कि पंप मतलब पिछले 24 आवर बल्कि 12 घंटे के अंदर अंदर जो है वो कितना ज्यादा पंप यहाँ पर shiba inu के अंदर आपको देखने में मिला। उसका एक और भी रीजन है, वो भी मैं आपके साथ यहाँ पर शेयर करूंगा और चार्ट को थोड़ा एनालाइज करने की कोशिश करेंगे कि shiba inu का प्राइस कहां तक जा सकता है और bone का कहां तक जा सकता है। एक चीज यहां पर मैं क्लियर दोस्तों आपके सामने पेश कर दूं। एक तो ये है कि मेरी जो वीडियोस होती है वो कोई फाइनेंशियल एडवाइस नहीं होती। मैं आपको ये नहीं कह रहा होता कि भैया आप यहाँ पर इतने पैसे लगाएं इतना प्रॉफिट आपको मिल जाएगा और मैं गारंटियर हूं ये वो, ऐसी कोई बात नहीं है। क्रिप्टो ट्रेडिंग है दोस्तों, स्टॉक्स हो, क्रिप्टो या कोई भी मतलब मार्केट हो, कोई भी फाइनेंशियल मार्केट हो, आपको कोई भी गारंटी कोई भी किसी चीज की नहीं दे सकता। अगर कोई गारंटी दे रहा है तो आप समझ जाएं कि यहां पर स्कैम का आंसर जो एलिमेंट जो है वो मौजूद है, क्योंकि फाइनेंस का हमें खुद पता नहीं होता, ठीक है, कि भाई कहां तक जाएगा, कब जो है वो गिर जाएगा, क्योंकि ये सारा कुछ ये जो डिसीजन मेकिंग होती है वो हमारे हाथ में तो होती नहीं है। फॉर एग्जांपल अमेरिका से, यूएस से इन्फ्लेशन रेट का कौन सा परसेंटेज जो है वो नेक्स्ट मंथ आएगा, ये मुझे क्या मालूम। मतलब ठीक है, हम इधर उधर से कुछ न्यूज वगैरह पढ़ के आपको जो है वो कुछ चीजें बता सकते हैं, लेकिन सारी स्पेकुलेशंस होती हैं, हंड्रेड परसेंट कोई भी कुछ नहीं कह सकता। इसलिए ये चीज आप जहन में रखें कि हम यहाँ पर आपको फाइनेंशियल एडवाइस नहीं दे रहे होते, हम आप तक इंफॉर्मेशन पहुंचा रहे होते हैं। उसके बाद आपका डिसीजन होता है कि आप कहीं पर इन्वेस्टमेंट करते हैं या नहीं करते। रिस्क एंड रिवार्ड रेशियो का भी जो तनासुब है या जो परसेंटेज है वो भी आपको जहन में यहाँ पर रखना होता है। आप, आपको जो मतलब आपकी जो सेविंग्स है उनको भी नजर में रखना होता है। नंबर टू दोस्तों, टेक्निकल एनालिसिस जो है वो भी 70 टू 80 परसेंट, कभी 60 परसेंट लगता है, 100 परसेंट हम उसके बारे में भी कुछ नहीं कह रहे होते या नहीं कह सकते, ऐसा कह लें। अभी कुछ दिन पहले ही मतलब दो दिन पहले मैं भी जो है वो shiba से मतलब यहाँ पर पैसे लगाने से डर रहा था। मैं सोच रहा था कि भैया प्राइस ऑलरेडी जो है वो बढ़ा है तो यहाँ पर हमें थोड़ा करेक्शन का वेट करना चाहिए था। हाल तो करेक्शन थोड़ा बहुत हुआ भी सही, लेकिन जितना मैं समझ रहा था उतना नहीं हुआ। तो इसलिए आप जो इन्वेस्टमेंट्स वगैरह करेंगे वो ठीक है, मैं यहाँ पर चार्ट पर आपको बताऊंगा, लेकिन हंड्रेड परसेंट श्योर मैं नहीं कह रहा कि भैया ये होगा वो होगा, इतने पैसे लगा दें ये, मैं ऐसी कोई बात कम से कम जो है वो नहीं करने वाला आपसे, ठीक है। ये चीज ध्यान में रखिएगा। अब चलते हैं अपने एक्चुअल टॉपिक पर, तो आप अपनी स्क्रीन पर देखें कि shiba inu का जो प्राइस है वो 0.401232 इस वक्त चल रहा है। मार्केट रैंकिंग तीन नंबर दोस्तों आगे बढ़ गई है। मतलब वैसे इससे पहले shiba inu जो वो 16 नंबर की रैंकिंग पर चलता था या चल रहा था बड़े दिनों से, इस वक्त आपको ये 13 पर मिल रहा है। तो टॉप के जो कॉइन्स हैं उनमें से shiba inu थर्टींथ नंबर पर मार्केट कैपिटलाइजेशन के कैलकुलेशन के मुताबिक आता है। यहां पर जो इस वक्त टोटल मार्केट कैप है वो आपके सामने है, आप यहां पर देख सकते हैं मोर देन सिक्स बिलियन है, बल्कि सात बिलियन के करीब करीब यहां पर जो है वो पैसे इस वक्त लगे हुए हैं, ये आपके सामने है। बाकी सप्लाई शप्लाई तो दिखाने का कोई फायदा है नहीं। बाकी यहां पर मैं आपको कुछ चीजें दिखाता हूं। ये देखें पंप जो इसने किया है यहां से 0.40106 समथिंग से यहां से प्राइस जो है वो जाकर जो है वो इस वक्त 0.401233 पर पहुंचा हुआ है। आल्दो कि ये प्राइस 0.401289 तक गया हुआ है। उसके बाद यहां पर थोड़ी बहुत जो है वो करेक्शन अगेन हो रही है। अब इसके बाद कहां तक प्राइस जाने के चांस है ये बाद में मैं चार्ट पर लेकर आपको चलूंगा। उससे पहले कुछ न्यूज यहां पर देख लेते हैं। उसमें से आप यहां पर देख सकते हैं Shiba Inu SHIB jumped more than twenty percent on Wednesday, fully recovering from the FTX reduced sell off after Korean crypto exchange Upbit said it has listed the popular meme coin against Korean currency. तो यहां पर shiba inu को अपबिट पर लिस्ट किया गया, ये न्यूज आई मार्केट के अंदर, और वहां पर कोरियन कम्युनिटी के लिए एक नया चांस बना कि डायरेक्टली वो कोरियन करेंसी वान मेरा ख्याल है उसका नाम है, तो उसके साथ उसकी डायरेक्ट ट्रेडिंग कर सकते हैं। तो फॉर एग्जांपल मैं आपको इस तरह से समझा लूं, जैसे वजीर एक्स पर जाकर आप जो वो इंडियन करेंसी के साथ किसी भी कॉइन में, फॉर एग्जांपल shiba ही ले लें, यहाँ पर shiba में आप ट्रेडिंग कर सकें, अगर आपको ये मौका मिले तो कितना ज्यादा जो है वो ट्रेडिंग का वॉल्यूम बढ़ सकता है। मेरा ख्याल है कि बहुत ज्यादा बढ़ेगा। इससे पहले डिफरेंट जितने भी एक्सचेंजेस हैं उनमें से मतलब यूएसडीटी का पेयर सबसे पहले खुला, उसके बाद Ethereum का, फिर डिफरेंट Cryptocurrencies के साथ या फिर जो पेयर्स के साथ बनाया गया और ट्रेडिंग का वॉल्यूम इस तरह से बढ़ा है। तो जाहिर सी बात है जितने ज्यादा लोगों को मौका मिलेगा इसके अंदर इन्वेस्टमेंट करने का, not only shiba inu लेकिन कोई भी कॉइन जितने ज्यादा मौके होंगे उसके अंदर इन्वेस्टमेंट करने के, उतना ही ज्यादा वहां पर ट्रेड के चांसेस होंगे। अभी तो मैं आपको यहाँ पर ये चीज इस तरह से समझाता हूं। नॉर्मली आप देखते हैं कि बहुत सारी करेंसीज की जो ट्रेड ट्रेडिंग है, मतलब वहां पर जो एक्सचेंजेस पर पेयर बना हुआ होता है वो ज्यादातर यूएसडीटी में होता है। तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ता है कि आप फॉर एग्जांपल इंडियन करेंसी ले लें या पाकिस्तानी करेंसी ले लें, कोई भी ले लें, आप उसमें से पहले डॉलर बाय करते हैं, फिर डॉलर के साथ जाकर आप उसमें ट्रेड करते हैं। लेकिन डायरेक्टली अगर हमें अपनी ही करेंसी में उसकी ट्रेडिंग का मौका मिले तो बहुत सारे मसाइल जो है वो हल हो सकते हैं। दूसरी बात यह कि डॉलर बाय करने के लिए हमें जो फीस वगैरह भरनी पड़ती है ऊपर से पैसे भरने पड़ते हैं, उनसे भी हम बच जाएंगे। तो यहां पर यही हुआ है, कोरियन कम्युनिटी के लिए एक मौका मिला, तो मेरा ख्याल है उसके बाद ये प्राइस ने पंप यहां पर शुरू किया। आ, सिर्फ ये चीज यहां पर कार फर्मा नहीं होगी, इससे पहले जो न्यूज आई है उसने ट्रस्ट जो है वो ज्यादा बिल्ड किया है, जाहिर सी बात है उस ट्रस्ट ने इस चीज को इतना बढ़ाने में अपना रोल प्ले किया है। दोनों चीजें यहां पर एकदम से हुई हैं। इसके बाद वैसे भी मतलब जैसे ही ये अपडेट आई थी तो उसके बाद हमने देखा कि कुछ और एक्सचेंजेस ने भी shiba inu को लिस्ट किया। Shiba inu इस वक्त मोर देन हंड्रेड एक्सचेंजेस पर मौजूद है जहां पर जाकर आप ट्रेड कर सकते हैं। अच्छा, अब दोस्तों आपके साथ शेयर करता हूं, team develop Shiba Inu burn portal specifically for Shibarium, shares how Shibarium will burn SHIB. तो ये जो अपडेट आई थी दो दिन पहले, उसमें एक खास पोर्शन रखा गया था जिसमें हमें यह बताया गया कि shiba inu ट्रांजैक्शन के साथ शिबरियम पर जितनी भी ट्रांजैक्शंस होंगी उसके साथ बर्न किया जाएगा। अब हमें इस चीज का भी इल्म है, पता है, मालूम है, नॉलेज है कि वहां पर नेटिव टोकन जो है वो bone को बनाया जा रहा है, तो bone वहां पर गैस फीस के तौर पर काटा जाएगा। अब उसमें से कितना हिस्सा जो है वो shiba के लिए रखा जाता है, परसेंटेज वाइज मैं कह रहा हूं, फिर उसको किस तरह से बर्न किया जाता है। फॉर एग्जाम्पल एक ट्रांजेक्शन हुई है, उस ट्रांजेक्शन में bone जो है वो जस्ट ट्वेंटी सेंट का जो है ना वो वहां पर कटा है, ठीक है। तो अब उस ट्वेंटी सेंट में से कितना ऐसा shiba के लिए रखा जाएगा, और ट्वेंटी सेंट में से फॉर एग्जांपल अगर दस सेंट का भी रख लेते हैं, मतलब फिफ्टी परसेंट, तो वो एकदम से क्या shiba inu burn उस वहां से हो जाएंगे, क्योंकि बर्निंग के लिए अगेन आपको फीस भरनी पड़ती है, क्योंकि ट्रांजेक्शन तो बर्निंग में भी होती है। तो ये मेरा ख्याल है कि बाय बैक का सिस्टम रखेंगे। यही चीज इस आर्टिकल अंदर जो है वो क्लियर की गई है कि किस तरह से ये सारा कुछ होना है। आल्दो के सारी चीजें तो टीम ने भी यहाँ पर क्लियर नहीं की, इसलिए हम भी नहीं कर सकते, लेकिन कुछ चीजें समझ में आ रही हैं कि burn जरूर होंगे। और ये जो burn portal है ये shiba inu की टीम ने स्पेश, मतलब स्पेशल बनाया है, स्पेसिफिकली बनाया है बर्निंग के लिए, shiba inu की बर्निंग के लिए। अभी मैं रिसर्च कर रहा था तो एक आर्टिकल मेरी नजर से गुजरा, उसने कहा है कि ये ठीक है शिबरियम तो आ रहा है, लेकिन shiba inu में अभी भी मतलब एक लेक है, और वो ये है कि इसकी कोई यूटिलिटी नहीं है। मैं मेरा अपना व्यू देता हूं, हो सकता है आप मुझसे इत्तेफाक करें या ना करें, मे बी आप एग्री ना करें, और बहुत सारे दोस्त ना भी कर सकते हैं, मतलब हर किसी की अपनी राय होती है, ख्याल होता है। मेरा ख्याल यह है कि shiba inu की ये जो यूटिलिटी है ये एक तरह से तो बर्निंग के हिसाब से ही बनी हुई है। जितने भी shiba यहाँ पर burn हो रहे हैं ये भी एक तरह की यूटिलिटी है, मतलब बाय होता है और फिर हमेशा के लिए वहां पर वो पैसे लॉक हो जाते हैं जो है वो burn करके, ठीक है। ये तो आम जो यूटिलिटी होती है उससे भी अच्छी है, क्योंकि यूटिलिटी में अगर मैं कोई स्टोर खोला हुआ है मैंने, तो ये जिसमें मैं shiba एक्सेप्ट कर रहा हूँ, आप मुझे shiba भेजते हैं और मैं shiba फिर मतलब सेल आउट कर देता हूं। तो यहां पर ये जो बर्निंग है इसमें सेल सेलिंग भी नहीं होती, एक जगह पर लॉक हो जाती है और फॉर एवर लॉक हो जाते हैं। तो सबसे बड़ी तो जो यूटिलिटी है वो ये है। उसके नंबर पर अब जो टीम यहां पर कर रही है शिबरियम के साथ इसकी बर्निंग का मैकेनिज्म बना रही है, ये तो और भी इसको वन स्टेप आगे लेकर जाएगा। तो इस हिसाब से ये ज्यादा मेरा ख्याल है कि बेहतर यूटिलिटी है। और उसके अलावा और भी बहुत यूटिलिटीज इस वक्त तक shiba की बन चुकी है, जिसमें हमने देखा है कि बहुत सारे स्टोर्स वगैरह जो है वो shiba inu को एक्सेप्ट कर रहे हैं। अब ये सारी चीजें मिलकर अल्टीमेटली shiba inu को एक मेरा ख्याल है कि ट्रस्टेबल कॉइन बनाती हैं। वैसे अगर उस ट्रस्ट की बात की जाए जो कि आप डॉलर पर रखते हैं या इंडियन करेंसी पर रखते हैं, वो तो बिटकॉइन पर भी नहीं है। और उसका रीजन यह है कि बिटकॉइन की तरह किसी और करेंसी का प्राइस इस तरह, बिटकॉइन और जितनी भी Cryptocurrencies हैं उनकी तरह और करेंसीज का प्राइस नहीं गिरता कि मतलब 80 परसेंट वन मंथ के अंदर गिर जाए या एक दो दिन के अंदर गिर जाए। डॉलर एक एकदम से इतना नहीं गिरता, इंडियन करेंसी हो, पाकिस्तानी करेंसी हो, बांग्लादेशी हो, इतना नहीं गिरते। लेकिन ये जो फ्लक्चुएशन करने वाली करेंसीज हैं ये मतलब इतना गिरती हैं, तो अल्टीमेटली उतना इनका प्राइस, इनकी प्राइस में अप ट्रेंड भी हमें नजर आता है। अगर गिरे ना तो मतलब <laughs> जाहिर सी बात है चढ़ेंगी भी नहीं उतनी प्राइसेस, और चढ़ेंगी नहीं तो आप इसमें इन्वेस्टमेंट्स क्यों करेंगे। अल्टीमेटली ये फ्लक्चुएशंस ही चाहिए होती हैं जिसकी वजह से यहाँ पर इतनी सारी ट्रेड हो रही होती है और ये ट्रेड ही सारा कुछ कर रही होती है। तो यहाँ से हमें एक चीज जरूर समझ में आती है कि Cryptocurrency से वो हमें एक्सपेक्ट नहीं करना चाहिए जो हम आम करेंसीज के साथ, फिएट के साथ रखते हैं, ठीक है। बिटकॉइन का प्राइस आप यहाँ पर देख सकते हैं, इसने भी पंप किया है, Ethereum भी अच्छा चल रहा है, बीएनबी मतलब 300 की रेंज में इस वक्त चल रहा है। आ, मेरा ख्याल है कि ये अब यहाँ पर अगेन एक सपोर्ट बन रही है, यहां से अगर वापस आ जाता है तो मैंने ये प्रेडिक्ट किया था कि 280 तक आ सकता है, चांस तो बिल्कुल मौजूद है। लेकिन उस वक्त मैंने ये भी कहा था कि बिटकॉइन को 21,000 पर रहना चाहिए, इससे ऊपर रहना चाहिए। अगर कुछ दिन चलता है तो बड़ी अच्छी बात होगी, यहां पर ही मतलब रिमेन करे, इधर ही रहे, नीचे आ गया तो फिर 17 टू 16,000 डॉलर की हद यहां पर बनती है। तो ये सारा बिटकॉइन पर डिपेंड करेगा, अगर बिटकॉइन यहां पर क्रैश करता है तो अगेन shiba भी डाउन आ सकता है। अच्छा, तो अब चलते हैं दोस्तों bone पर। मैं मेरा ख्याल है कि बहुत सारे ऐसे दोस्त जिन्होंने मेरी वीडियोस देखकर bone को बाय किया होगा, इस वक्त वो बड़े खुश होंगे, क्योंकि वैसे तो मैं bone को बड़े दिनों से कवर कर रहा हूं, बल्कि सालों से कर रहा हूं, लेकिन रिसेंटली हर रोज इसको कवर करने का मेरा मेरा जो प्रोग्राम बना वो है शिबरियम की लॉन्चिंग को देखकर। और उस वक्त इसका जो bone है इसका प्राइस चल रहा था राउंड अबाउट कोई 60 सेंट था, तो 60 सेंट से ये आज राउंड अबाउट मतलब एक डॉलर और 60 सेंट तक चला गया। अगर आपने ये 60 सेंट पर बाय किया होगा तो ये एक डॉलर पचपन सेंट तक आज गया है। आपने बहुत ही अच्छे profits बनाए होंगे। मैंने मतलब जितने भी बाय किए हुए हैं वो अपने पास होल्डिंग में ही रखे हुए हैं। अब देखते हैं होता क्या है, फ्लक्चुएशंस तो होती रहती हैं। लेकिन एक चीज यहाँ पर मैं आपको अगेन बताता हूँ कि इतनी बड़ी न्यूज जो है वो अभी तक मतलब हम कह रहे हैं कि आनी है bone की, उसके बावजूद भी bone जो है वो 121 नंबर पर रैंकिंग में है और इसके अंदर आप अगर उसकी मार्केट कैप देखें तो कुछ ज्यादा नहीं है। 24 करोड़ डॉलर्स जो है वो यहाँ पर ओनली लगे हुए हैं। अभी बहुत ज्यादा स्पेस बचता है, स्पेस बचता है जहां पर आप पैसे लगा सकते हैं और मेरा ख्याल है कि इन्वेस्टर्स लगाएंगे और ये पैसा यहाँ पर लगता ही जा रहा है। हाई तो इसने मतलब अच्छे खासे बनाए हुए हैं, लेकिन अब मैं आपको चार्ट पर लेकर चलूंगा, उसके बाद हम सही जज कर पाएंगे कि होता क्या है। तो चार्ट्स की जब बात करते हैं तो सबसे पहले हम यहां पर रख लेते हैं bone को, उसके बाद shiba को देखेंगे। bone की यहां पर दोस्तों आप सपोर्ट लाइन अगर देखें तो बहुत ही ज्यादा जो सपोर्ट इसकी मतलब स्ट्रांग बन रही है वो बन रही है 1.08 पर। तो राउंड अबाउट वन डॉलर पर अब इसकी जो है वो एक सपोर्ट बन रही है जो कि बहुत ज्यादा स्ट्रांग है। और ये मैं आपको वन डे का बता रहा हूं, शॉर्ट टर्म का मैं नहीं बता रहा, कोई सिग्नल नहीं दे रहा यहाँ पर। ऑलरेडी इसकी प्राइस ने पंप किया है, उसके बाद अब करेक्शन कर रहा है। तो इस करेक्शन के बाद होता क्या है ये तो वक्त ही बताएगा, लेकिन ये जो सपोर्ट लाइन है इसकी वो मतलब अभी भी वन डॉलर पर इसकी है। मतलब ये यहाँ पर आप देख सकते हैं वन टाइम और फिर सेकंड टाइम और फिर थर्ड टाइम यहाँ पर ये बहुत ही अच्छी जो है वो रेजिस्टेंस यहाँ पर बनी है, जिसको तोड़कर इस वक्त bone ऊपर चला गया है। अब अगर नीचे आता है तो वन डॉलर पर इसको जो है वो अगेन सपोर्ट का सामना होगा और उसके बाद प्राइस थोड़ा और ऊपर चला जाएगा। वेट इसके लिए कितना करना पड़ सकता है I don't know, लेकिन यहां पर प्राइस आने के चांसेस हैं, क्योंकि मैं नहीं समझ रहा कि shiba जो शिबेरियम है वो कोई कल परसों आने वाला है। इसकी प्राइस में जो डिक्लाइन है वो तो नेक्स्ट वीक भी आ सकता है, और अगर आया दोस्तों तो ये वन डॉलर पर इसकी सपोर्ट होगी। मैं मतलब अगर न्यू इसमें इन्वेस्टमेंट करना चाहूंगा तो वन डॉलर पर करना चाहूंगा, और फिर वो मतलब करूंगा वो भी शॉर्ट टर्म के लिए ही, क्योंकि उसके बाद जैसे ही इसमें उसी वक्त अगर पंप आता है तो मैं अगेन इसको सेल आउट कर दूंगा। आपको भी मैं यही सजेस्ट करूंगा कि आप थोड़ा वेट कर लें, वन डॉलर पर या वन डॉलर के आसपास कहीं इसका प्राइस अगर आ जाता है तो आप इसमें इन्वेस्टमेंट कीजिएगा। उसके बाद जैसे ही ये जंप अप करे तो आप कुछ प्रॉफिट बनाकर मार्केट से एग्जिट कर लें, ठीक। उसके बाद मतलब क्योंकि शिबेरियम को अच्छा खासा वक्त जो है वो लग सकता है, अच्छा खासे से मुराद मेरी जो है ना वो ये है कि इसको तीन चार महीने जो है वो मेरा ख्याल है कि लग सकते हैं। टेस्ट नेट भी होना है, डॉक्यूमेंटेशन भी होनी है, अभी कुछ चीजें हैं, फिनिशिंग का काम रहता है, उसके बाद जाकर जो है वो ये एक बहुत बड़ा पंप कर सकता है। वैसे टीम जो है वो पंपिंग डंपिंग के भी खिलाफ है, तो हो सकता है आहिस्ता आहिस्ता करके एग्जॉर्शन करके जो है ना वो यहाँ पर चीज लॉन्च करे।
ताकि नॉर्मल वाला पंप यहाँ पर है, बहुत ज्यादा बड़ा पंप ना आए, क्योंकि टीम समझती है कि ज्यादा बड़ा पंप जब आता है तो बहुत सारे इन्वेस्टर अगेन किसी भी टोकन या कॉइन के अंदर फंस जाते हैं। एक बड़ी प्राइस पर जाकर जब वो बाय करते हैं तो वहां पर वो फंस जाते हैं। अब फ्रेंड्स यहाँ पर हम बात करते हैं shiba inu की, तो आप देख सकते हैं shiba inu ने यहाँ पर एक लो जो है, ये वाला लो तो तोड़ दिया, लेकिन यहाँ पर अगेन इसको रेजिस्टेंस है, ठीक है, और उस रेजिस्टेंस से ये अब नीचे आने लगा है प्राइस। आप देखें zero point four zero one one five पर इस वक्त इसका ट्रेड कर रहा है, तो ये इतनी करेक्शन यहाँ पर हुई है, लेकिन मेरा ख्याल है कि ये इसको जो सपोर्ट है ये यहाँ पर मिलने वाली है zero point four zero double one पर, फोर जीरो डबल वन पर इस वक्त फाइव डबल वन फाइव पर प्राइस चल रहा है, तो ये फाइव पॉइंट्स और भी नीचे आने के चांसेस हैं। फाइव पॉइंट्स अगर नीचे आते हैं, मतलब इलेवन पर आता है, तो आप इसमें शॉर्ट टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। और जैसे ही ये प्राइस फिर पंप करे, आपको कुछ डॉलर्स यहाँ पर मिले, वो तो अकॉर्डिंग टू your investment मिलेंगे, जितनी इन्वेस्टमेंट ज्यादा होगी उतने ही ज्यादा डॉलर्स मिलने के चांस हैं। तो वो मतलब आप निकाल के और फिर मार्केट से एग्जिट कर लीजिएगा। अभी वही बात है कि शिबरियम में टाइम लगना है, तो यहाँ पर जो फ्लक्चुएशंस होती हैं उसमें से आप कमाने की कोशिश करें। अगर लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो फिर तो एक अलग ही बात है, अभी भी कर दें, बाद में कीजिएगा, जो भी आपको सही लगे। लेकिन मेरा ख्याल है कि यहाँ पर भी एक अच्छी खासी करेक्शन के चांसेस मौजूद हैं। लॉन्ग टर्म में अगर देखें तो अगेन मैं आपको यही कहूंगा कि zero point four zero nine three मतलब या नाइन फाइव तक जो है वो इसका प्राइस आने के चांसेस अभी भी हैं, और लेकिन वो भी मतलब लॉन्ग टर्म में है। लेकिन ये bone के बारे में हो या shiba के बारे में, दोनों चीजें डिपेंड करती हैं मार्केट के ओवरऑल ट्रेंड पर। मार्केट का ओवरऑल ट्रेंड अगर बुलिश दोस्तों इसी तरह से रहता है तो यहाँ पर ये जो मैं डिक्लाइंड कह रहा हूं ये हंड्रेड परसेंट में भी ना आए, थोड़ा बहुत करेक्शन के बाद अगेन प्राइसेस अप चले जाएं। इसलिए ओवरऑल बिटकॉइन, Ethereum वगैरह पर भी आपको नजर रखनी है और उसके अकॉर्डिंग आपके, आपको इन दोनों टोकन्स में देखना होगा या फिर इन्वेस्टमेंट करनी होगी। I hope दोस्तों वीडियो आपको जरूर अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दें ताकि मैं और आप आपस में जुड़े रहें। टेक केयर, अल्लाह हाफिज।